आपने अधिकतर सुना होगा कि जब सर से बाप का साया उठ जाता है तो ज़िंदगी एक तरीके से बदहाल बर्बाद हो जाती है। लेकिन क्या अभी कभी आपने ये सुना है कि अगर सर से माँ का साया उठ जाए तो ज़िंदगी एक अलग ट्रैक में चली जाती है। आपके सपने चकनाचूर हो जाते हैं या आपने जो सोचा था अपने भविष्य को लेकर वो सारा चीज़ बर्बाद होता नज़र आता है। तो ऐसा भी कुछ होता है बस्तर में। इस पर बातचीत करते हैं। नमस्कार, मैं विकास तिवारी हूं और आप Bastar Talkies देख रहे हैं। दरअसल मैं सुकमा ज़िले के सिंगारम आया हुआ था। सिंगारम आया हुआ था और यहाँ पर एक साल से एक आंदोलन चल रहा है और इस चलते आंदोलन में कई लोगों से मेरी मुलाकात हुई, कई लोगों से बातचीत हुई। इस दौरान एक शख्स से मेरी मुलाकात हुई। उस शख्स का नाम है दिनेश। दिनेश हमारे साथ में है। इनकी कहानी बहुत रोचक है, तो मुझे लगा कि इनसे एक अलग से बातचीत होनी चाहिए, इसलिए आज Bastar Talkies में दिनेश हमारे साथ में है। ये कई सवाल खड़े करते हैं, कई सवाल पैदा करते हैं और सोचने को मजबूर भी करते हैं। दिनेश, स्वागत है आपका Bastar Talkies में। दिनेश, आप सबसे पहले ये बताएं कि आपका गांव कहाँ है, आपने पढ़ाई कहाँ तक की है, सब चीज़ बताएं।
सर, मेरा नाम दिनेश कुमार माडवी, मैं मिट्टागुड़ा से हूँ, पालासलमा पंचायत में आता है और मैं ट्वेल्थ तक पढ़ा हूँ बायोलॉजी लेके।
अच्छा अच्छा दिनेश, ये बताओ कि मैं देखा हूँ कि बस्तर के अंदर में अधिकतर जो लड़का है या युवक या युवतियाँ या तो पढ़ाई नहीं करते और करते हैं तो सीधे बायो लेके पढ़ते हैं। बहुत कम लोग हैं जो दूसरा सब्जेक्ट में पढ़ते हैं। तो बायो लेके पढ़ने का क्या मकसद था तुम्हारा?
सर, मेरा मकसद था कि बायोलॉजी लेके पढ़ूँ तो इस क्षेत्र में पॉलिटिकल क्षेत्र तो मतलब पॉलिटिकल तो लेके बहुत सारे लोग पढ़ते हैं, लेकिन बायोलॉजी लेके पढ़ूँ तो कहीं भी घुस सकता हूँ, कुछ वैकेंसी निकलेगा तो।
अच्छा।
उस लक्ष्य से मैं बायोलॉजी लेके पढ़ा।
हम्म, क्या सोचे थे जब बायो लिए कि क्या बनना है आगे चल के?
मैं तो चोस बहुत था कि ये बनूँ वो बनूँ, लास्ट क्या था कि मैं डॉक्टर की पढ़ाई करूँ।
अच्छा।
जी, डॉक्टर की पढ़ाई करूँ।
हम्म,
मेरा क्षेत्र में कुछ ऐसे लोग हैं कि बीमार पड़ता है, अस्पताल नहीं है, कुछ नहीं है, ये सुविधा कुछ नहीं है, तो मैं डॉक्टर बनूँ, अपने क्षेत्र में घुस के लोगों का सेवा करूँ बोल के।
तो फिर बारहवीं के आगे क्यों नहीं पढ़ाई किए तुम?
बारहवीं के आगे जैसे मैं इलेवेंथ पढ़ रहा था तो माँ गुजर गई।
हम्म,
माँ गुजरने के बाद घर की जिम्मेदारी संभालने के लिए पापा तो था, लेकिन उतना इस क्षेत्र में ज़्यादातर लोग देखा जाए तो बस उनका कोई काम नहीं होता है देख रेख के लिए। खेती तो बस करते हैं, लेकिन ये खाना पालन पोषण ये सब माँ के ऊपर रहता है।
हम्म।
माँ गुजर जाने के बाद मेरे को पैसे वैसे की कमी हो गया देने के लिए।
नहीं तो पिता है ना अभी तुम्हारे?
जी, पिता तो है लेकिन पैसा कमाने का तरीका उसका नहीं है,
अच्छा, पिता पैसा नहीं कमाते हैं, माँ कमाती थी।
नहीं कमाते, बस माँ कमाती थी, मुआ वुआ बिन के दारू बन बना के बेच के एक दो रुपए कमाती थी।
अच्छा। अच्छा, तो मतलब दिनेश, क्या बस्तर में जो आ, महिलाएं हैं, जैसे हमारा देश पुरुष प्रधान देश है बोलते हैं कई लोग कि यहाँ घर का मुखिया पुरुष होता है, वही कमा के लाता है, तो भले उसकी उसकी जिम्मेदारी उठाना माँ का काम होता है या महिला का काम होता है, हिसाब किताब रखना, तो लेकिन क्या आप लोग के क्षेत्र में जैसे बस्तर में महिलाएं ही कमाने का भी जिम्मेदारी उठाती हैं क्या?
जी। जी। उठाती है सर महिलाएं।
अच्छा।
ज़्यादातर लोग बस्तर क्षेत्र में ये दारू पीने का चक्कर से बहुत लोग बर्बाद हैं। बस खेती खत्म हो गया, धान कटे मिंडे हो गया, बस पी पी के घूमो। ये था, इस तरह की कुछ लोग रहते हैं बस, मतलब आधा परसेंट कुछ लोग कमाने का भी सोचते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोगों के कुछ घरों में ऐसी होती कि सब काम माँ उठाती है।
हम्म। तो अच्छा, आपकी माँ पढ़ी लिखी थी क्या?
नहीं सर, अनपढ़ थी।
अनपढ़ थी, तो वो चाहती थी कि आप पढ़ो?
जी। जी, चाहती थी सर।
हम्म।
ऐसी तो पहले से बस गरीब घर से कुछ खाना पीना नहीं था।
हम्म।
उसके बाद धीरे धीरे कमाते कमाते थोड़ा चावल वावल मिला, सोसाइटी का तो चावल मिलता ही नहीं था इधर,
अच्छा, तो चावल फिर क्या जो उगाते थे?
उगाते थे उसी से जीवन चलाते थे।
हम्म। तो कितना पैसा भेजती थी मम्मी, माँ आपकी?
ज़्यादा वो तो कमा नहीं सकती थी सर, पाँच सौ तक के घर आने से। मैं तो उतना दूर पढ़ता था, साल में कटे कल्याण सर, दंतेवाड़ा जिला, तो साल में दो ही बार घर आता था, दिवाली गर्मी बस।
कहाँ पढ़ते थे आप? दंतेवाड़ा में। हम्म। अच्छा, बस। हम्म। अब पैसा कितना भेजती थी खर्चा का?
नहीं, घर आने से ले दे के मैं गाड़ी किराए के लिए पाँच सौ तक मांगता था।
अच्छा, और जब आप वहाँ रहते थे तो हॉस्टल में रहते थे?
हॉस्टल में रहते थे सर।
तो हॉस्टल में जब आप रहते थे, हाँ।
हॉस्टल में रहते थे तो सब सुविधा, खाना पीना सब, साबुन तेल सब हॉस्टल में मिलता था।
हम्म।
सिर्फ कपड़ा के लिए मेरे को पैसा जुगाड़ना पड़ता था।
अच्छा।
जैसे दिवाली छुट्टी होता था तो कहीं दसरा होता था, तो जैसे काम उधर तो बस्ती में मिलता है, सोना पोता होता है, कपड़ा लता के लिए मेहनत करना है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। अच्छा, तो आप चूना पोताई उताई करते थे?
जी। जी।
कहाँ, वहीं दंतेवाड़ा में?
दंतेवाड़ा।
अच्छा, और ये ये पाँच सौ रुपया को खर्चा क्या करते थे आप?
सर मैं पाँच सौ रुपया लेके सिर्फ गाड़ी खर्चा करता था ना, इधर से जैसे निकला तो बस्ती में नाश्ता नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, जैसे सिर्फ मेरे को वहाँ हॉस्टल में पहुँचना है, उसी के उसी के खर्चा के लिए देखता था।
हम्म। तो आपके दोस्त यार तो जाते होंगे कहीं मनोरंजन के लिए, पिक्चर देखने या कभी कुछ खा लिए?
जाते थे सर, जैसे मेला पिक्चर उक्चर देखने जाते थे, लेकिन मैं नहीं जाता था, नहीं जाता था।
हम्म। आप नहीं जाते थे? अच्छा। और ये चूना पुताई उताई करके फिर अपना दिवाली में कपड़ा वपड़ा खरीदते थे।
कपड़ा वपड़ा खरीदने।
बहुत बढ़िया। तो ये बताओ मेरे को कि सरकार बोलती है कि जो मेधावी छात्र होते हैं, जो ज़्यादा अच्छा पढ़ते हैं, तो उनका पढ़ाई का खर्चा भी सरकार उठाती है, ऐसा सुना हूँ मैं।
जी। जी।
तो आप लोग को तो पढ़ाई का खर्चा सरकार उठाती रही होगी, आप तो आदिवासी भी हो।
आदिवासी हूँ सर, लेकिन ना नहीं उठाती थी, बस कुछ उससे ज़्यादा परसेंट वाले हैं, जैसे कंपटीशन एग्जाम दिलाते हैं उनको देखती है।
हम्म। अच्छा, आपका परसेंट क्या था, मतलब दसवीं में कितना था, बारहवीं में कितना था?
<clears throat> सेवेंटी थ्री था सर दसवीं में।
अच्छा, दसवीं में सेवेंटी थ्री था।
जी।
अरे गजब यार, मेरा भी नहीं था सेवेंटी थ्री, तो मेरा खुद का सिक्सटी फोर था, वो भी बहुत मुश्किल से, आ, पता नहीं कैसे। आ, पढ़ाई में अपन तो शुरू से ही बच रहे हैं। तो सेवेंटी वन परसेंट था टेंथ में, और ट्वेल्थ में
जी। जी। ट्वेल्थ में sixty plus sir.
Sixty plus था, मतलब फर्स्ट डिवीजन पास हो आप ट्वेल्थ और टेंथ में।
जी। जी। जी।
वाह। तो लेकिन फिर वो पैसा वाला मामला फंस गया, तो अभी क्या कर रहे हो आप?
बच गया सर। मैं अभी खेती कर रहा हूँ सर, घर घर संभाल रहा हूँ।
कितना कितना खेत है आपका?
मेरा कम से कम दस एकड़ होगा सर।
दस एकड़ है।
जी।
क्या क्या लगाते हो?
बस धान उगाते हैं, ये मूंग दाल, ये राल दाल, तिल्ली
हम्म। हम्म। ये सब बेचते हो?
बेचते हैं।
तो धान कितना उगा लेते हो?
धान तीन एकड़ उगाते हैं सर।
तीन एकड़।
जी।
तो ये जो सरकार खरीद रही है तो सरकारी बेचते होगे लाके?
सरकारी पट्टा वट्टा कुछ नहीं है, बस वो ठाकुर लोग को दे देते हैं सर।
ठाकुर लोग को दे देते हो मतलब?
जी, आंध्रा से जो खरीदने आते हैं व्यापारियों को।
व्यापारियों को? सरकार को नहीं बेचते?
नहीं बेचते हैं सर।
सरकार को क्यों नहीं बेचते?
हमारे क्षेत्र में किसी के पास भी पट्टा नहीं है,
अच्छा, आपके क्षेत्र में पट्टा ही नहीं है किसी के पास, तो कोई नहीं बेचता है सरकार को।
पट्टा ही नहीं है, नहीं बेचता है,
तो ये जो पच्चीस रुपये में धान खरीद रहे हैं, इसका फायदा मिलता ही नहीं आप लोगों को?
नहीं मिलता है सर हम लोगों को।
अरे तो सब व्यापारी कितने में खरीदते हैं व्यापारी लोग?
व्यापारी बारह तेरह।
अच्छा, तो ये तो बहुत कम है, लेकिन आप तो पढ़े लिखे हो, आप नहीं बोलते हो कि पच्चीस में सरकार खरीद। अच्छा, आपको मालूम है ना सरकार पच्चीस में खरीद रही?
जी पच्चीस में खरीदते हैं मालूम है, लेकिन यहाँ से जो व्यापारी खरीद के लेके जाता है तो उनका डीजल खर्चा, किराया, उठाने बोरा उठाने वालों को लेके आते हैं, उन लोगों को देते हैं, उसमें कटा के हम लोग को तेरह बारह रुपए में खरीद के लेके जाते हैं।
हाँ। हम्म। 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 बस।
जी।
अच्छा, आपका क्षेत्र जो है <clears throat> वो कितना नक्सल प्रभावित कितना है?
सर नक्सल प्रभावित जंगल क्षेत्र है तो नक्सल प्रभावित क्षेत्र है। नक्सली लोग आते जाते हैं कभी कभार दिखते हैं गांव में, आते नहीं आते हैं बोल के नहीं बताऊं, आते हैं।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन रोड नहीं है, कुछ नहीं है। जाना है तो लगभग कोंटा जाना है तो पचास साठ किलोमीटर जाना पड़ता है।
हम्म। अच्छा अच्छा, आपके साथ कोई पढ़ा लिखा और ऐसा है बंदा जो आ, मतलब आगे नहीं पढ़ पा रहा है आपकी तरह, आपके गांव का?
मेरे गांव से सिर्फ आज तक हम तीन लोग पढ़े हैं सर।
बस तीन लोग?
तीन लोग पढ़े। एक अभी जो कॉलेज कर रहा है दंतेवाड़ा, उसका बीएससी फाइनल हो गया,
अच्छा। हम्म
एमएससी हाँ एमएससी फाइनल हो गया, ये पीजीडीजी भी कर लिया फाइनल।
हम्म। वाह, आपका भी इच्छा रहा होगा कि कॉलेज का पढ़ाई करूं।
जी रहा सर।
अच्छा, अभी अगर आपको कोई आर्थिक मदद करे, कोई पैसा ऐसा अगर आपका बोले कि मैं आपको पढ़ाई का खर्चा उठाऊंगा, तो पढ़ना चाहोगे आप?
जी पढ़ना चाहूँगा सर, लेकिन कर्जा उठाने वाला एक मतलब दूसरे आदमी को कर्जा कौन उठाएगा।
अच्छा, नहीं मान लो बहुत लोग रहते हैं मदद करने वाले, तो अगर कोई आपका खर्चा उठाना चाहे तो आप पढ़ोगे?
जी जी पढ़ूँगा सर।
ठीक है, मैं कोशिश करूंगा कि कुछ लोगों से बातचीत करूं कि आपके पढ़ाई का खर्चा उठाएं। तो कॉलेज करोगे आप?
जी।
और मान लो अगर कॉलेज नहीं करते हो तो अभी आगे क्या सोच रहे हो, आगे क्या बनना चाह रहे हो? कुछ चाह रहे हो कि आगे कुछ करें?
आगे आगे तो जैसे उस दिन सचिव से भी मिल के आए हैं कि हम इतना पढ़े लिखे हैं, बेरोजगार कुछ नहीं नहीं मिलता है, तो अपने गांव में जैसे आंगनबाड़ी भवन ववन जैसे बनाने का आता है, उसमें हमको दो कि कुछ देख रेख के लिए हम बनाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
जैसे अभी स्कूल नहीं है, गुरुजी आता है तो मतलब वो तो अतिथि जैसा गुरुजी आता है तो हम बारहवीं तक पढ़े हैं तो बच्चे लोग को हम अपने गांव में हम ही पढ़ाएंगे, हमको दो बोल के बात करके आए हैं।
हम्म। अच्छा, अंधेरा होगा तो लाइट जला लेना। तो आ, ये ये पूछ रहा था कि क्या लगता है कि गांव की दशा दिशा बदलने में आप पढ़े लिखे नेताओं का कितना भूमिका है? नेता चाहे तो गांव का दिशा दशा बदल सकता है क्या?
अपने गांव में सर।
किसी भी गांव में या आपके भी गांव में?
जंगल क्षेत्र में तो नेता नहीं बदल सकते हैं,
हम्म।
बस यहाँ के लोग जो संघर्ष के सहारे बोलते हैं, लेकिन यहाँ के जो मूलवासी बसा संघर्ष उठा है उसी के सहारे आगे ले जा सकते हैं अंदरूनी अंदरूनी इलाका में।
आगे चल के राजनीति में आने का कुछ है क्या उद्देश्य कि इच्छा?
मेरा सर राजनीति का राजनीति करने में तो उतना इंटरेस्ट नहीं है, बस लोगों की सेवा करने में मेरा सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट है।
हाँ। हम्म। तो आपके गांव से और लड़के हैं जो पढ़ना चाहते हैं, या आप उनको प्रेरित करते हो कि जाके पढ़ाई करना चाहिए स्कूल में?
सर अभी तो कुछ लोग दसवीं तक एक लड़का दसवीं पहुंच गया, मैं इसे लेके कटे कल्याण में डाल दिया। बाकी जी।
अच्छा, आप ही ले गए? हम्म।
बाकी केरलापाल, कोंटा सभी पढ़ रहे हैं। वो लोग आने के बाद हम बोलते हैं कि भले हम बारहवीं तक पढ़ के छोड़ दिए, अभी तुम लोग ऐसा नहीं है, हमारे जैसे बिछड़ मत जाओ, अच्छे से पढ़ाई करो। भले कर्जा घर वाले उठा नहीं पा रहे। उसके बाद हम लोग को बोल, हम लोग को बोलने वाले कोई नहीं थे, तो हम देख लेंगे कहीं से बात करके, आगे अच्छा पढ़ाई करो बोल के प्रेरित करते हैं।
हम्म। अच्छा, जब सरकार पूरा खर्चा उठाती है तो उसके अलावा भी और खर्चा लगता है क्या पढ़ाई के लिए?
पढ़ाई के लिए खर्चा लगता है सर, जैसे स्कूल फीस हो गया, टेंथ पहुंच गए तो स्कूल परीक्षा फीस पाँच सौ छः सौ। आगे तो कॉलेज में जितना लग, कितना लगता है मेरे को नहीं मालूम, बारहवीं तक पढ़ा हूँ तो उतनी मालूम।
हम्म। हम्म।
कॉलेज मतलब स्कूल फीस है, परीक्षा फीस है।
ठीक है। तो आपके गांव का और क्या स्थिति है दिनेश? मतलब अस्पताल की क्या स्थिति है और सड़क तो नहीं है बता रहे हो, स्कूल है?
नहीं है सर, स्कूल नहीं है सर, अस्पताल भी नहीं है, कहीं मिथानी उथानी कुछ भी नहीं है अपने गांव में, कुछ भी नहीं है।
कुछ भी नहीं है। कैसा फील होता है जब आप शहर में रह के पढ़े हो, कटे कल्याण तो दंतेवाड़ा देखे ही होगे, तो जब वहाँ से आप पढ़ के आए हो तो आज अपने गांव को देख के कैसा फील होता है?
जी जी। सर ऐसा लगता है कि अपने गांव में कुछ, अपने गांव में भी अस्पताल रहे तो अच्छा होता। उसी के उसमें उसी के चलते सरपंच को बात करने से वो भी कोई इंटरेस्ट नहीं लेता है।
हम्म।
जैसे मितानिन लगा दे, नहीं तो आंगनबाड़ी बनवा दे, बोलता है कि आया है बावन, लेकिन ले जाने के लिए गाड़ी सामान दूर पड़ता है, कैसे करके लेके जाएंगे।
हम्म। सरपंच कहाँ रहता है आपका?
सर कोंटा में रहता है।
तो आप आगे चल के सरपंच क्यों नहीं लड़ते हो? सरपंची का चुनाव सोचे हो कभी सरपंच बनना चाहिए?
सोचे हैं सर, अपने गांव से अपन दो ही लोग अभी गांव में रहते हैं, पढ़े लिखे कॉलेज कर रहे हैं।
हम्म।
उसको मैं बोला कि आप सरपंच में अगले चुनाव लड़ लो।
अच्छा, तो सरपंच बनेगा तो वो भी फिर कोंटा में रहेगा?
जी। नहीं रह, नहीं रहेगा सर, उसको गांव में रहने देंगे।
कहाँ रहेगा? तो नक्सली टारगेट करते हैं सरपंच सरपंच को बोलते हैं।
वो टारगेट नहीं करते सर, सब बहाना है। जितने भी सरपंच ये अंदर इलाका में बने हैं तो बात करने के ऊपर है, नक्सली क्यों टारगेट करेगा?
हाँ। हम्म।
तो गांव वालों को सुविधा देख रेख अच्छी तरह से करेगा तो नक्सली कुछ नहीं कर करेगा।
अच्छा, नक्सली नहीं करते टारगेट?
नहीं करते हैं।
ठीक है।
नक्सली के बहाना बस।
मतलब आप मानते हो ये चीज़ कि नक्सलवाद सिर्फ बहाना है, सरकार चाहे तो स्कूल, अस्पताल, मतलब पुलिस कैंप छोड़ के बाकी चीज़ पहुंचा सकती, नक्सलवाद का बहाना करके नहीं बना रही है।
जी। सब बना सकते हैं, नहीं बना रहे।
हम्म। बाकी चीज़, हाँ भाई, हिड़मा के गांव में हैंडपंप है, हिड़मा का जो गांव है पुअर्ती, उस गांव में हैंडपंप है। मतलब आप हर गांव में हैंडपंप खोद सकते हो, हर गांव में आप आ, स्कूल चला सकते हो, हर गांव में आप अस्पताल खोल सकते हो, है ना?
खोल सकते हैं सर। जी जी जी।
तो लेकिन नक्सलवाद का बहाना करके नहीं खोल रहे हैं, ये है।
बहाना करके नहीं खोल रहे हैं। जी।
ठीक है, तो ये दिनेश हैं और दिनेश से बहुत लंबी बातचीत हो सकती है, लेकिन बहुत शॉर्ट में आप समझने की कोशिश कीजिए और ये भी समझने की कोशिश कीजिए कि हर बार ज़रूरी नहीं है कि पिता का साया सर से उठ जाए तो ज़िंदगी तबाह होगी, जिस लाइन से मैंने शुरू किया था किया था इस पूरे वीडियो को बनाने में। बस्तर के अंदरूनी इलाकों में महिलाओं की भूमिका बहुत प्रमुख है। यहाँ महिलाएं खेत भी जोतती हैं, हल भी चलाती हैं, पैसे भी कमाती हैं और उस पैसे को कमाने के लिए बहुत भरी दोपहरी पूरे जंगल में महुआ भी बीनती हैं, बहुत ज़मीन स्तर पर मेहनत करती हैं। तब दिनेश जैसा एक लाल पैदा करती हैं जो बायो लेके ट्वेल्थ तक पढ़ता है, एक बड़ा सपना लेके, लेकिन ऊपर वाले की मंजूरी कुछ और है। माँ का साया सर से उठ गया, पढ़ाई रुक गई। सरकार बोलती है कि हम पढ़ाई का पूरा खर्चा उठाएंगे अगर आप मेधावी हैं तो। बताओ यार, दसवीं में इकहत्तर परसेंट और बारहवीं में साठ से ऊपर परसेंट लाने वाला लड़का आज पैसा नहीं इसलिए कॉलेज की पढ़ाई नहीं कर पा रहा है। चाहता था कि डॉक्टर बन जाए, डॉक्टर बनता तो लगता है कि गांव के लिए कुछ करता। गांव के लिए आज भी अच्छी सोच है और मैं उम्मीद करूंगा कि अगर नौकरी में ना कुछ कर पाए तो जनप्रतिनिधि बनकर दिनेश जो है वो अपने गांव के लिए कुछ अच्छा कर पाए। इनका गांव काफ़ी बेहद नक्सल प्रभावित इलाके से आता है और उस गांव की उन्नति के लिए दिनेश का भी ये मानना है कि नक्सलवाद तो साहब सिर्फ बहाना है, आपको काम से मुकर जाना है। अगर आपको लगे कि दिनेश से बातचीत बहुत ऊर्जावान रही और बहुत अच्छी रही और दिनेश की बातचीत हर किसी तक पहुंचनी चाहिए। और एक और रिक्वेस्ट, अगर आप चाहते हैं हकीकत में कि बस्तर का एक आदिवासी युवा पढ़ लिख कर आगे बढ़े, वो अपना ही नहीं अपने गांव के सपने को भी साकार करे, एक पॉजिटिव वे पे लेकर चले, तो अगर आप में से कोई चाहे कि जो दिनेश के पढ़ाई का खर्चा कॉलेज का बीएससी करना चाहते हैं या आगे की पढ़ाई कोई उठाना चाहे, कोई संस्था, कोई जनसेवक, तो आप बता सकते हैं और मैं आपका संपर्क दिनेश से करवा दूंगा। अगर कोई मदद करे दिनेश को पढ़ाई के लिए तो मुझे बहुत खुशी होगी। मुझे लगेगा कि Bastar Talkies का एक काम बहुत सकारात्मक रह गया है, तो मुझे भी फील गुड कराएं और आप भी अपने मन को तसल्ली देने के लिए कर सकते हैं। बाकी Bastar Talkies को तो आप सब्सक्राइब करवाइए। धन्यवाद।